गाजा की जबालिया शर्नार्थी कैम पर इस्राइल की सिना ने हवाई हमला कर दिया है जबालिया अगर खासर उत्तरी गाजा की बाक्तरे pale नॉर्डन गाजा में आईडिया की निशाने पर लगतार रहा है और यह वहाँ पर एस्टाइस के साथ साथ ग्राउण उपरेशन भी लगतार जारी रहा है कि जबालिया जो शर्नार्थी कैम्प है उसे टागेट किया गया क्योंकि वहाँ पर हमास के आतंकियों के चिपे होने की आशंका जिताई जा रही है और वहीं गाजा के लोगों को अब किसी पर यकीन नहीं हो रहा है अरब देशों ने गाजा के साथ ऐसी चाल चली है कि पूरी दुनिया है इस वक्त हमास को सबसे बड़ा खत्रा इसराइल के बाद दो देशों से लग रहा है हैरानी वाली बात तो यह है कि दोनों देश उसके सबसे बड़े मददगार माने जाते हैं गाजा में 13,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और करेब 3,000 लोग मलबों में दफन है इसराइल किस तरफ और कितनी तरफ से हमास पर टूट पड़ा है इसकी रिपोर्ट करने की ताकत भी अब फिलिस्तीन के अख़बारों के पास नहीं पची है गाजा पट्टी के अंदर 40 से ज्यादा पत्रकार मारे जा चुके हैं और इसराइल फिलिस्तीन के अख़बारों के पूरे नेटवाक को ही तोड़ दे रहा है इसलिए अब गाजा पट्टी से वही ख़बने सामने आ रही हैं जो इसराइल चाहता है इतने बुरी हालातों के बावजूद भी 57 इसलामे मौल्ख गाजा पट्टी के 20 लाख लोगों के जान और माल की सुरक्षा के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं फिलहा जो रिपोर्ट आ रही है उससे ये साफ लग रहा है कि उत्तर गाजा में भारी कोहराम मचाने के बाद अब इसराइल अपना पूरा फोकस दक्षनी गाजा पर कर रहा है सवाल ये है अगर उत्तर गाजा और रक्षन गाजा दोनों में ही इंसानों के रहने लाएक इस्थितिया नहीं रहेंगे तो आखिर गाजा के इन लाखों लोग कहां जाएंगे ऐसे खतरनाक हालातों में अगर 57 इसलामिक देश एक साथ खड़े होते तो निश्यत तोर पर इसरेल पर दबाव बनाना बहुत आसान हो जाता लेकिन आज इस्थितिय बिलकुल अलग है एक तरफ सौधी अरब है जो हमास का समर्थन करने वाले लोगों पर हंटर चला रहा है तो दूसरी तरफ तुर्की के राश्यवदी अर्दुगान है जो दुनिया में जहां कहीं भी जाते हैं घाजा पट्टी के लोगों की बात करके भावुख हो जाते हैं तुर्की के राश्यवदी अर्दुगान ने जर्मनी की राजधानी बर्लिंग का दौरा किया है और जर्मनी के चांसलर ओलाव श्कॉल्स के साथ उनकी द्वी पक्षिय वार्था होई लेकिन इस पूरी वार्था के दौरान आर्थिक मुद्धे पूरी तरह से किनारे नजर आए और दूसरे सभी मुद्धे घाजा पट्टी के तनाओं के सामने चोटे पड़ गए आखिर कैसे तुर्की के राश्रबदी एर्दोवान हमास के बख्ष में पूरी इसलामी दुनिया को एक करने के लिए बेचैन हुए जा रहे है ये पूरी हकीकत आपको विस्तार से आगे बताएंगे लेकिन सबसे पहले बात करेंगे साओधी अरब की जहां एक ऐसी घटना होई है जिस पर यगीन करना नामों के नजर आता है एक ब्रिटिश एक्टर और प्रेजेंटर इसलाव अब्दुर रह्मान हिलिस्तीन के लोगों के लिए साहनुभूती व्यक्त कर रहे थे लेकिन उन्हें साहनुभूती व्यक्त करने से भी रोका गया और सौधी अरब की पुलिस ने उन्हें हिरासत में भी ले लिया सौधी अरब के अंदर ऐसी एक में और भी गई घटनाएं हो चुकी हैं जिसमें हमास के समर्थों पर सौधी अरब की सरकार कड़कती विजली की तरह तूट रही है इस घटना ने पूरी इसलामी दुनिया में एक हड़कम समचा दिया है दरसल बिटिश एक्टर एसलाख अब्दुलरह्मान उम्रा करने के लिए सौधी अरब गए थे सौधी अरब के अंदर एसलाख अब्दुलरह्मान फिलिस्तीन के लोगों के साथ सहानुभूती जटाने के लिए एक फिलिस्तीन काफिया पहने हुए थे फिलिस्तीनी काफिया एक ऐसा खपड़ा होता है जो गले पर पहना जाता है और इसमें चिक होते हैं फिलिस्तीन का अंदोलन करने वाले बड़े नेता यासर अरफाद अक्सर फिलिस्तीनी काफिया पहनते थे और ये फिलिस्तीनी काफिया एक तरह से यासिर अरफात की पैचान बन गया था अब्दुल रह्मान ने एक ऐसा ही फिलिस्तीनी काफिया सौधी अरब के अंदर भी पहना हुआ था और इसलिए सौधी अरब की पूलिस ने उन्हें राजसत में लिया और घंटों तक पूछता है सौधी अरब की पूलिस्तीनी को एक संदिक्त की नजर से देखा गया अब्दुल रहमान के उंग्लियों के निशान देने के बाद उनको रिहातो कर दिया गया लेकिन उसके बाद वो बहुत ज्यादा भैभीत हो गया उन्होंने मेडलीस्ट के एक न्यूज पेपर से बात करते हुए कहा कि वो फिलिस्टीन के साथ सहनुभूती दिखाना चाहते थी लेकिन उन्हें ये करने नहीं दिया किया इसी तरह सौधी अरब के अंदर गाजा के लिए प्रातना करने वाले एक अलजीरियाई मोलके शक्स और बांगलादेशी मोलके एक ब्रिटिश नागरे को भी गिरफतार किया गया बात एकदम साफ है कि सौधी अरब का सौधी राजवन्ष ये नहीं चाहता कि उसकी धरती पर किसी भी तरह का विरोध प्रदर्शन की संस्कृती का जन्म हो सौधी राजवन्ष को ये बाद बहुत अच्छी तरीके से पता है कि जो लोग आज फिलिस्तीन के समर्थन में सडकों पर उतरेंगे कल उसकी ही सरकार के खिलाफ ये लोग विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं इसलिए सौधी राजवन्ष प्रोटेस्ट के कल्चर को ही पूरी तरह से खत्म करना चाहता है यही उसका एक टारगेट है आम तोर पर ये जानकारी बहुत कम लोगों को है कि सौधी अरब एक ऐसा देश है जिसका पुराना नाम स्टेट आफ एजाज था लेकिन 23 सिकंबर 1932 में जब सुल्तान अब्दुल अजीज बिन सौध ने इस स्टेट आफ एजाज पर कबज़ा किया तो उन्होंने इस इलाखे का नाम बदल कर सौधी अरब रख दिया इसमें सौधी शब्द सुल्तान अब्दुल अजीज बिन सौध का सरनेम है शायद धुनिया के ऐसी पहली घटना होगी जब किसी राजबंश ने किसी देश पर अधिकार करने के लिए उस देश का नाम भी अपने राजबंश के नाम पर कर दिया हो एक तरफ सौधी अरब हमास के समर्द को पर हंटर चला रहा है उन्हें गिरफटार कर रहा है और उनको ये नसीहत दे रहा है कि किसी गितरह का प्रदर्शन श्रीकार नहीं किया जाएगा जबकि दूसरी तरफ तरकी के राजबती अरब्डवान पिछले एक महीमे से लगा कार खासू बहा रही है तरकी के राजबती अरब्रवान ने बरलिन का दोरा किया और इस दोरान उनकी द्वी पक्षी अवारता जर्मनी के चांसलर ओलाफ कोज के साथ होई है अर्दोवान आर्थिक मुद्दों पर बाच्छीट करने के लिए बरले नाय थे लेकिन सारा मामला खटाई में पढ़ गया और सबसी जादा मत्वेद गाजाव के मसले पर हो गया जर्मनी को तुर्की के राष्टपती अर्दोवान की वो बाच सबसे जादा नागवार गुजरी जिसमें अर्दोवान ने जर्मनी के इसराइल को किये जा रहे समर्थन को लेकर एक एतिहास एक तंज कसा तुर्किय के राजशपती अर्दौान ने कहा कि जर्मनी इस अपराद बोध से ग्रस्त होकर के इसरेयल का समर्थन करने के लिए मजबूर है कि दूसरे विश्युद में यहूदियों का जोनर संखार हुआ उसमें जर्मनी के ताना शाह हिटलर की एक बहुत बड़ी भूमिका थी यही बात किस तरह तर्की के राजशपती ने संकेत में गए जरा सुन एगर बूर्दा इलिमिस कोलूमूस दिलिमिस बागल कलर सक बनुन तारिह एसाबने वेरेमेईज व्यान विचिन ए बिर बुरुरुुलूप में इसरे बेंगिके बम्सिएरोग 1-1-2-3-3-1-2-2-1-3-2-1-2-3-3-2-3-2-1-2-2-2-1-4-2-2-2-5-2-2-2-1-2-3-2-1-2-2-2-3-2-2-2-2-2-3-2-2-2-4-2-1-2-2-3-2-3-1-2-3-5-2-4-2-1-2-1-2-2-2-4-2-2-2-2-3-2-2- की के राज्व्पति ने कहा कि उनके उपर कोई गरजा नहीं है कि वह इस्वरैल का समर्थन करने को मजबूर हैं जब कि इस्वरैल के तानासा ने यहुदियों का नर्शंगार नोट करने वाली बात यह है कि जर्मनी ने अब तक इस्वर रखिया और उन्होंने नेतनियाहू से मुलाकात करके इस्रेयल को हर तरह से मदद का आश्वासन दिया इतना इने जर्मनी हथियारों के दोर पर भी इस्रेयल की मदद करता रहा है और यही बात तुर्की के राश्चोबती अर्दुआन को बहुत ज्यादा परिशान कर रही है और यही वज़े है कि उन्होंने जर्मनी के चैंसलर के सामने उनकी मौजूद्गी में घाजा के मुद्दे को बहुत बड़े पेमानी पर उठाया है वजलासीला इस्राइल इने रहीने वार वे यहिलार रहीने लेडरी तुट्सक्लर इसराइल इने बागादा संस्थाइं बनाई थी और रहें संस्थानों में पूरे यॉर्प के अंदर करीब-करीब साच लाठ यहोदियों को बार दिया गया था एडोल्फ हिटलर एक समाजवादी राश्रवाद की राजनितिक विचारधारा के अनवाई थे और हिटलर ने जो कुछ भी किया उसके बाग जर्मनी के अंदर कभी भी कट्टर राश्रवादी पार्टी उभर ही नहीं सकी लेकिन अब तुर्की के राश्रवादी एर्दोवाद साफ तोर पर ये कहना चाहते हैं कि अगर हमास ने जो किया वो घलत है तो अब गाजा के अंदर जो इसरेल कर रहा है उसकी भी निंदा होनी चाहिए दूसरी तरफ जर्वनी के चांसलर भी इसमुद्दे पर पीछे नहीं हते उन्होंने भी अर्दोवाद के सामने ही हमास के निंदा की साथ अक्टूबर को हुए आतंगवादी हमले का जिक्र किया और हमास के पूरे खात्मे के इस्रेली संकल को सही ठहरा यानि अगर देखा जाये तो जर्मनी और तुर्की एक बाच्शीत की मेज पर जरूर थे लेकिन उनके बीच बहुत भारी मत्मेद है के जिए अधने का झाता है अपर भादी बहुत उस्तराइब जाए बादिए जयोगड़िट इस यानिट ज़्ध नवर्ड़्स एद्वर्ट का अरिष गस्टनीं से debate हैं इस थीजल जूनाओ ज़र जएखिपना है की से 1 अर है कि लिसी, अ है निया हैं, उया है लिक न हैं, तर उत्स हैं, सब्ड टोलादिन आई भींडना उर बनिट था लि journals एक्तर रामेना में मिरिा थे नहांर हैं लेकिन इस्राइल के खिलाप एक्षन लेने की हिम्मत अब तक किसी ने नहीं जुटाई है। वेकिन बांगने की हिम्मत नुटाध और श्राइल की खिलाप मिन अश्माई है।